हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Zeba Khan और वेलकम है आपका मेरे चैनल Working Woman's Kitchen में। आज मैं आप लोग को बताने जा रही हूँ kadhai paneer की रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी होती है और आप लोग जब इसे बनाएंगे तो आपको रेस्टोरेंट वाली सब्ज़ी से भी ज़्यादा ये पनीर की सब्ज़ी आपको पसंद आने वाली है। तो एक बार आप इसे मेरी रेसिपी को फॉलो करते हुए बनाएं और देखें कि आप रेस्टोरेंट वाली पनीर की सब्ज़ी खाना भूल जाएंगे और आपने जो घर पे बनाई है वो आप उसे खाना ज़्यादा पसंद करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। इसके लिए यहाँ पे लिया है मैंने एक पैन, इसमें कुछ हम लोग मसाले ड्राई रोस्ट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच धनिया, खड़ा साबुत धनिया डाल दिया है, एक चम्मच मैंने सौंफ डाली है, एक चम्मच ज़ीरा डाला है और मैंने साथ में 10 से 12 गोल मिर्च डाल दी हैं, दो छोटी इलायची डाली हैं, 4-5 लौंग डाली हैं और दो लाल मिर्च डाल दी हैं। ये लाल मिर्च जो है ये थोड़े कश्मीरी लाल मिर्च है, इसमें स्पाइसीनेस नहीं होती है ज़्यादा, बस एक अच्छा सा कलर आता है। इन सभी को बस 30 सेकेंड के लिए हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। बस इसमें हल्का सा गर्माइश आ जानी चाहिए, बाकी ये इसको हमें बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है। तो ये रेडी हो गया है, अब हम लोग इसको पीस भी लेंगे। तो अब इसके बाद हम लोगों ने इसी पैन में फिर एक चम्मच ऑयल डालना है और ऑयल जब हल्का सा गर्म हो जाए तो उसमें हमें डाल देना है एक प्याज को मैंने इस तरह से क्यूब्स में कट करके रखा था, उसको हल्का सा गोल्डन होने तक के फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा डार्क कलर इसका नहीं करना है, बिल्कुल लाइट सा जैसे बस पिंक कलर हो इस तरह का ही आपका कलर होना चाहिए। तो बस साथ ही में इसमें हमें साथ में डाल देना है शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी हमने इसको कट करके रखा हुआ है क्यूब में। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला के और हमें हल्का सा बस ऐसे ही टॉस करते हुए इसको फ्राई करना है ताकि ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए एक अच्छा सा कलर आ गया है। बस अब इनको पैन से निकाल लें और इसके बाद हमें इसको एक साइड में रख देना है और फिर इसके बाद हमें इसी पैन का यूज़ करना है आगे की प्रोसेस के लिए। तो बस अब मैं इसी पैन में डालूंगी फिर से थोड़ा सा ऑयल और ऑयल डालने के बाद मैं इसमें यहाँ पर ज़रा सा ऑयल डालेंगे, बहुत नहीं, क्योंकि मुझे यहाँ पर पनीर क्यूब्स को हल्का सा शैलो फ्राई करना है। तो बस देखिए थोड़ा सा ऑयल इसमें था ही, नॉन स्टिक पैन है तो इसलिए बहुत ज़्यादा आपको ऑयल की ज़रूरत नहीं होगी। अब आपके पास जो पनीर क्यूब्स हो उसको आप इसमें ऐड कर दीजिए। यहाँ पे मैंने 300 ग्राम पनीर का यूज़ किया है। तो ये मैंने उसको स्क्वायर शेप में कट करके रखा हुआ था। आपको जैसा शेप पसंद हो आप उस शेप में इसको कट करके यहाँ पर इसको फ्राई कर सकते हैं। तो बस दोनों तरफ से अच्छे से हल्का सा गोल्डन होने तक के इनको फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा इनको फ्राई नहीं करना है। तो बस देखिए हल्का सा कलर इनका चेंज होने लगा है, गोल्डन गोल्डन सा कलर आ गया है इसमें। तो हम लोग अब इसको निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई करने से ये चुई हो जाते हैं, तो हमें इस तरह का नहीं करना है।
मैंने इनको निकाल लिया है। अब इसी पैन में जो ऑयल बचा था, उसमें मैंने ये एक प्याज है मीडियम साइज़ की, उसको बारीक रफली चॉप करके रखा हुआ था। तो बस इसको हमें अच्छे से इसको सौते करना है और सौते करते हुए इसको हमें हल्का सा पिंक होने तक के पका लेना है। बस देखिए ये कलर इसका चेंज हो गया है, पिंक सी हो गई है। अब यहाँ पे मैंने ये दो बड़े टमाटर लेके उनको कट करके डाला हुआ है, तो आप किसी भी साइज़ में इसको कट करके डाल दीजिए, क्योंकि हमें यहाँ पर अब एक पेस्ट रेडी करना है, उसके लिए हम लोग इसको हल्का सा पका रहे हैं। साथ ही में आप 12 से 15 काजू के पीसेस डाल दीजिए। अगर कंप्लीट फुल काजू है तो पूरे 12 से 15 पीसेस डालिए, अगर हाफ वाला काजू है तो आप उसको 20-22 पीस का यूज़ करें। साथ में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे नमक डाल दें। यहाँ पे मैंने एक चम्मच नमक डाला है और ये मैंने डाल दिया है डेढ़ चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देना है और हल्का सा इसको पका लेना है ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। तो बस आपको थर्टी फाइव टू फोर्टी सेकेंड्स के लिए इनको आपस में मिलाते हुए अच्छे से पका लेना है ताकि जो टमाटर है वो थोड़ा सा टेंडर हो जाए। तो बस देखिए इस तरह से ये हो जाना चाहिए सभी चीज़ें। उसके बाद हम लोग अब इसका पेस्ट बनाएंगे। तो ये देखिए जो मैंने GaramMasala ड्राई रोस्ट करके रखा था, पहले हम लोग इसका पाउडर रेडी कर लेते हैं। तो ये पाउडर रेडी हो गया है। अब इसको हम लोग खाली कर लेंगे और इसी जार में हम लोग फिर जो हमने पेस्ट बनाना है मेवे मसाले का, उसको हम लोग रेडी करेंगे। तो ये सारा जो मेवा मसाला था हम लोगों ने इसमें डाल दिया है। और अब इसके बाद इसमें अगर आपको ज़रूरत हो तो हल्का सा पानी डाल दें, अदरवाइज़ आप बिना पानी डाले ही इसका एक स्मूथ सा पेस्ट रेडी कर लीजिए। और फिर से हम लोग पैन लेंगे और इसमें कम से कम हमें थ्री टेबल स्पून ऑयल डालना है और फिर उसके बाद इसमें वन टीस्पून ज़ीरा डाल दें। जब ज़ीरा अच्छे से क्रैक करने लगे तो जो आपने पेस्ट बना के रखा है प्याज टमाटर का, तो उसको हमें ऐड कर देना है। अब उसके बाद इसको अच्छे से सौते करते हुए हमें पका लेना है। तो इसका जब हम लोग इसको सौते करते हुए पकाएंगे तो इसको हमें कम से कम 12 से 15 मिनट के लिए पकाना रहेगा। साथ ही में इसमें ऐड कर दें कश्मीरी लाल मिर्च। मैंने यहाँ पर आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर डाला है और जो मैंने ये मसाला रोस्ट करके फ्राई इसमें पीस के रखा था वो भी मैंने ऐड कर दिया है। तो सभी चीज़ों को अच्छे से इसमें ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए पका लेना है। तो ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं, मसाला काफ़ी अच्छे से रेडी हो गया है। इसमें ऑयल अच्छे से साइड से सेपरेट होने लगा है। जब ऑयल इसके सरफेस से छूटने लगे, दिखने लगे, तब आप समझिए कि मसाला आपका तैयार हो चुका है। तो बस इसको हम लोग थर्टी सेकेंड्स के लिए और पकाएँगे और उसके बाद फिर हम इसमें ऐड करेंगे क्रीम। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच क्रीम डाली है और ये क्रीम आप जो दूध में ऊपर बालाई डलती है उसको यूज़ कर सकते हैं या आप चाहें तो फ्रेश क्रीम जो मार्केट में मिलती है उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से इसमें आपस में मिला देना है और इसको मिलने के बाद आप थोड़ा सा इसको और पका लें ताकि इसमें से जो ऑयल है वो अच्छे से सेपरेट हो जाए। तो ये देखिए मसाला काफ़ी अच्छा सा तैयार हो गया है। अब इस स्टेज में हम लोगों ने जो प्याज और शिमला मिर्च तैयार करके रखा था उसको हम लोग ऐड कर देंगे ताकि ये थोड़े से और सॉफ्ट हो जाएं। इनको बहुत ज़्यादा हमें सॉफ्ट नहीं करना रहता है, इसीलिए जब मसाला अच्छे से तैयार हो जाए तभी इसको ऐड करें ताकि ये थोड़ा सा क्रंची रहेंगे तो ये खाने में एक अच्छा सा फ्लेवर देंगे। तो शिमला मिर्च को हल्का सा क्रंची ही रखना रहता है। तो बस अब इसके बाद हम लोग इसमें बाकी आगे जो हम लोगों ने पनीर को फ्राई करके रखा हुआ था उसको भी साथ में ऐड करना रहेगा। तो उसको पनीर को डालने से पहले यहाँ पर आप वन टीस्पून कसूरी मेथी ऐड कर लें। अगर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन कसूरी मेथी मिलाने से इसमें एक अच्छा सा खुशबू आने लगती है, बहुत अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है। तो कोशिश आप यही करें कि इसको ज़रूर ऐड करें। अगर आप चाहते हैं कि बाहर जैसे मार्केट में kadhai paneer मिलता है उसी फ्लेवर का बने, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स होते हैं। अगर आप इन छोटे छोटे से इंग्रेडिएंट्स का ध्यान रखेंगे तो आपकी रेसिपी भी बहुत अच्छी बनेगी। अब मैंने यहाँ पर जो ये पनीर को फ्राई करके रखा हुआ था उसको मैं ऐड कर दी हूँ। इसको हमें अच्छे से मिला लेना है, इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लें और मिलाने के बाद फिर इसमें हमें अगर आप थोड़ा सा ये ग्रेवी को पतला करना चाहते हैं तो इसमें आप थोड़ा सा पानी ऐड कर दें, क्योंकि अगर ग्रेवी आपको थिक पसंद होगी तो आपको ज़रूरत नहीं है इसमें पानी ऐड करने की। मुझे थोड़ी सी पतली ग्रेवी अच्छी लगती है, इसलिए मैं यहाँ पर आधा कप पानी इसमें ऐड कर दे रही हूँ। तो बस इसके बाद पानी डालने के बाद हम लोग इसको एक बार चला लेंगे और ढक के दो मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पे पका लेंगे ताकि ये अच्छे से बिल्कुल फाइनल रेडी हो जाए। तो ये देखिए बिल्कुल रेडी हो गया है और अब हम लोग गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको एक सर्विंग बोल में सर्व कर लेंगे। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि आपको मेरे नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहें और आप इसी तरह से वीडियोस को देखते रहें। तो बस अब मैंने इसको कर दिया है सर्व और अब हम लोग इसको पूड़ी, पराठे या रोटी या आप जिसके साथ भी खाना पसंद करें इसको खा सकते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें अपने घर में और मेरी रेसिपी को फॉलो करते हुए जब बनाएं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बनाई बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching.